नमस्कार, आज का मेरा विषय है शांति के लिए क्या युद्ध अनिवार्य है? मैं इसके विपक्ष में बोलूँगी। भारत एक शांतिप्रिय देश है। मेरा मानना है कि युद्ध से किसी का भला नहीं होता। युद्ध में चाहे किसी की भी जीत हो, चाहे किसी की भी हार हो, पर नुकसान तो दोनों तरफ का होता ही है। अगर दो देशों के बीच कोई समस्या है तो दोनों देशों को मिलकर उस समस्या पर आपस में बातचीत करके समाधान निकालना चाहिए। उदाहरण के तौर पर हम हिरोशिमा और नागासाकी की बात करें तो यहाँ युद्ध होने पर बहुत तबाही हुई। युद्ध के कई वर्षों बाद भी यहाँ पर अपंग बच्चे पैदा होते हैं। युद्ध के बाद यहाँ पर धरती का विनाश हुआ, लोगों का भी विनाश हुआ और जो विकास होना था वो भी ना हो सका। इससे यह सिद्ध होता है कि युद्ध से होने वाले नकारात्मक परिणाम काफ़ी लंबे समय तक मिलते हैं। युद्ध में शहीद हुए सैनिकों के परिवारजनों को जिन परेशानियों से गुजरना पड़ता है वो अकल्पनीय हैं। युद्ध के पश्चात देश कई सालों पीछे पहुँच जाता है। उसकी उन्नति के लिए लगा समय और पैसा नष्ट हो जाता है। युगों युगों की साधना और प्रयत्नों से मानव जिस सभ्यता, संस्कृति एवं उपयोगी संसाधनों का निर्माण करता है, विकास कर आगे बढ़ता है, युद्ध का एक ही झटका उस सबको नष्ट कर देता है। युद्ध तो आरंभ होकर समाप्त हो जाता है, किंतु वह कभी न समाप्त होने वाली अनेक समस्याओं को भी जन्म देता है। अतः मैं अहिंसा परमो धर्म अर्थात अहिंसा सबसे श्रेष्ठ धर्म है के सिद्धांत में विश्वास करती हूँ। धन्यवाद।